नमस्कार, लोकमंच में आपका स्वागत है। मैं हूँ अनुराग दीक्षित। लोकमंच में आज एक बार फिर बात हमारे माननीय और राजनीतिक दलों की सदन के प्रति गंभीरता की। विपक्ष के हंगामे के चलते संसद के दोनों सदनों की कार्रवाई आज भी सुचारू रूप से नहीं चल सकी। लोकसभा अध्यक्ष को कई बार हंगामा मचा रहे सांसदों को बताना पड़ा कि करीब 300 अन्य सांसदों की आवाज और उनके मुद्दों को दबाया जा रहा है। वैसे ये बात लोकसभा अध्यक्ष पिछले कई दिनों से लगातार कहती आ रही थी, लेकिन विपक्ष ने मानो सुना नहीं। नतीजतन आज लोकसभा अध्यक्ष को सख्त फैसला लेना पड़ा और 25 सांसदों को गैर जिम्मेदार व्यवहार के चलते पाँच दिन के लिए निलंबित कर दिया। बाद में लोकसभा अध्यक्ष ने स्वयं क्या कहा कि ये कठिन फैसला है, लेकिन लगातार हिदायत का भी असर दिखा नहीं। अच्छी शुरुआत की उम्मीद थी, लेकिन हालात ऐसे कि सांसद लगातार प्ले कार्ड दिखाए जा रहे हैं। लोकसभा अध्यक्ष ने कहा कि सदन नियमों से चलता है, लिहाजा ये संदेश सबके लिए है। विपक्ष इस फैसले की आलोचना कर रहा है। सबके अपने अपने तर्क हैं। कुछ राजनीतिक दल हैं जो उन निलंबित सांसदों के साथ खड़े होते दिख रहे हैं। वैसे निलंबन का फैसला पहली बार नहीं हुआ है। विकट परिस्थितियों में पहले भी सांसदों का निलंबन होता रहा है। यह फैसला ऐसे समय आया है जबकि मीडिया, खासकर सोशल मीडिया में सांसदों का काम नहीं तो वेतन नहीं पर चर्चा जारी है। आज राज्यसभा में भी इस मुद्दे पर चर्चा हुई। ऐसे में समझना होगा कि माननीयों की छवि पर जो सवाल उठ रहा है उसमें आगे की स्थिति क्या, आगे का रास्ता क्या, और यही सब समझने की कोशिश आज लोकमंच में। तो ऐसी स्थितियों में कब चलेगी संसद, ये एक बुनियादी सवाल है, क्योंकि संसद का मतलब चर्चा ही माना जाता रहा है। चार खास मेहमान हमारे साथ यहाँ स्टूडियो में मौजूद हैं। हमारे साथ हैं कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता और राष्ट्रीय प्रवक्ता टॉम वडक्कन साहब। बहुत बहुत स्वागत है वडक्कन साहब आपका कार्यक्रम में। हमारे साथ जुड़ेंगे भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और वरिष्ठ सांसद योगी आदित्यनाथ जी। बहुत बहुत स्वागत है आदित्यनाथ जी आपका कार्यक्रम में। हमारे साथ जुड़ेंगे वरिष्ठ पत्रकार राकेश कपूर जी, भारतीय संसद को लंबे अरसे से कवर कर रहे हैं। बहुत बहुत स्वागत है राकेश जी आपका कार्यक्रम में। और हमारे साथ जुड़ेंगे एक और खास मेहमान प्राची मिश्रा, आप पीआरएस संस्था से हैं। पीआरएस वो संस्था है जो बताती है कि हमारी संसद, हमारी विधायिका किस तरीके से काम कर रही है। बहुत बहुत स्वागत है प्राची आपका भी कार्यक्रम में। चर्चा की शुरुआत करें उससे पहले आज निलंबन का फैसला लेते वक्त लोकसभा में लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन ने क्या कुछ कहा, आइए सुनते हैं।
I am sorry Shri B N Chandrappa Shri Santokh Singh Chaudhary I am sorry ये क्या है ये? I am sorry no Abu Hasan Chaudhary no करके जी Not away. Sushmita Dev, R. Dhruv Narayan, Ninong Ering, Gaurav Gogoi, Sukhendra Reddy Guha, Dipendra Singh Hooda, Sure K. Suresh, Doctor Thokchom Meinaya, S P Mudde Hanuman Gowda, Abhijit Mukherjee, Ramachandran Mullappally, K H Muniyappa, B V Nayak, Vincent Pala, M K Raghavan, Ranjit Ranjan, C L Rola, Tamradhwaj Sahu, Rajiv Shankar Satav, Ravneet Singh, D K Suresh, K C Venugopal and इनका नाम आया कि नहीं? Shrimati,
Silent on this, madam.
Yes, and Shrimati Ranjit Ranjan. No, I'm sorry. You have come to the will of the house. You and you are abusing the rules of the house by persistently and willfully obstructing the business of the house by your willful and persistent obstruction, grave disorder. I am therefore, I'm sorry, I am therefore constrained to name you under Rule 374A and all these names whichever I have taken. So all these people therefore stand automatically suspended from the service of the House for five consecutive days sitting in terms of provision of Rule 374A. They may forthwith withdraw from the precincts of the House.
तो इसका सीधा मतलब यह कि आज से अगले पाँच दिन तक ये तमाम सांसद लोकसभा की कार्रवाई में हिस्सा नहीं ले सकेंगे। टॉम वडक्कन साहब, इस स्थिति से बचा जाना चाहिए था, बचा जा सकता था, दुर्भाग्यपूर्ण है आपके हिसाब से?
मैं इतना ही कहूँगा, आज का दिन ऐतिहासिक है, एक काला दिन है डेमोक्रेसी के लिए।
हम्म जी।
25 मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट जो आप सस्पेंड करते हैं, ना कोई नोटिस, एक प्रक्रिया है।
हम्म ठीक है।
आपने 25 नाम बना दिया, किस बेसिस पर
हम्म
आपने इनको सस्पेंड किया? आपका कोशिश क्या है?
हम्म
पार्लियामेंट चलाना। बातचीत हो सकता था, एक डिस्कोर्स लेवल है, चेंबर में कुछ बातें होता था, वादे होते थे, बाहर आकर मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ होम मिनिस्टर का।
हम्म हम्म
होम मिनिस्टर साहब को साफ कहा गया था चेंबर का अंडरस्टैंडिंग ये था कि वो अपना स्टेटमेंट पढ़ेंगे।
जी।
उसके बाद भाषण देने का कोई परमिशन नहीं था।
ठीक है।
आप इन हालातों में क्या उम्मीद करते हैं?
हम्म।
और वो भाषण क्या है? वो भाषण टेररिज्म पर है।
ठीक है।
और किसको भाषण दे रहे हैं?
हम्म।
जिस पार्टी ने टेररिज्म को झेला।
ठीक है। सर अभी भटकते नहीं है मुद्दे से, आज की घटना पर ही केंद्रित रहें तो ज्यादा बेहतर होगा।
नहीं, मैं आपको बैकग्राउंड दे रहा हूँ कि क्या, किन हालातों में ये हुआ।
हाँ ठीक है, ठीक है। हम्म।
और ये सब होने के बाद अब आप 25 मेंबर्स को हटाकर देशवासियों को क्या खबर, क्या कहने चाहते हो कि हम पार्लियामेंट चलाने चाहते हैं?
जी। हम्म। जी। हम्म।
साफ जाहिर है ये सरकार पार्लियामेंट से भाग रहे हैं, क्योंकि 25 मेंबर को सस्पेंड करने का मतलब ये अगले पाँच दिन पार्लियामेंट को चलने नहीं देंगे।
हम्म। हम्म। ठीक है।
साफ है मैसेज देशवासियों को।
हम्म। ठीक है सर, दो बातें इसमें निकल कर आती हैं जिससे थोड़ा उल्टे सवाल खड़े होते हैं। पहला तो ये कि आपने कहा कि बातचीत हो सकती थी, चर्चा हो सकती थी, सांसदों के निलंबन की स्थिति नहीं आती। यही अपने आप में एक बड़ा सवाल है, क्योंकि अब तक ये आरोप आप पर लगता रहा कि पिछले दो हफ्ते तक आप बातचीत से ही तो बच रहे हैं, आप चर्चा से ही तो बच रहे हैं, आप संसद की कार्रवाई को सुचारू रूप से नहीं चलने दे रहे हैं, और दो हफ्ते के बाद तीसरे हफ्ते की शुरुआत में अगर सांसदों का निलंबन होता है तो आप कहते हैं कि बातचीत से मामले को सुलझाया जा सकता था। ये कैसे विरोधाभास है? अपनी सुविधा के हिसाब से बातचीत की परिभाषा कैसे तय हो रही है, थोड़ा समझा दीजिए।
देखिए, यही हाउस में
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी का leader of opposition Arun Jaitley ने बार बार कहा है
हम्म। हम्म।
कि इश्यूज को अपोज करने का ये हाईली कोटेड है, ये मैं अपनी तरफ से नहीं बोल रहा हूं, उन्होंने कोट किया है।
ठीक है, आप कह लीजिए। हाँ।
अगर हम करें तो गलत। हमने क्या कहा है?
हम्म।
सुषमा स्वराज जी का रेजिग्नेशन मांगा, क्या इनके पास ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो मंत्री बना सकते हैं?
ठीक है, नहीं, हाँ।
जब तक इंक्वायरी ना हो उनको हटाकर हटा रखिए।
ठीक है सर, आपने मेरे आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। दो हफ्ते तक खुद चर्चा से बचते हुए फिर अब आप खुद ही चर्चा का सुझाव दे रहे हैं, ये विरोधाभास क्यों? और जब आप अरुण जेटली के किसी तर्क का हवाला दे रहे हैं तो पहली बात तो ये कि हाँ ठीक है,
किसी तर्क नहीं, इसी तर्क पर तीन चार पाँच सेशंस वॉश आउट था।
ठीक है, तो तो उसमें भी सर, उसमें भी दो सवाल है, उसमें भी नहीं वडक्कन साहब मेरा एक और सवाल है सर, मेरा एक और सवाल है, उसको भी समझ लीजिए।
अब स्टैटिस्टिक्स होता है। अब आपने एक और बात पूछ रहा हूं, आपने सोशल मीडिया की बात करा जी
अरुण जेटली ने अगस्त 2012 में एक लेख लिखा था जिसमें उन्होंने कहा था कि ये एक संसदीय प्रक्रिया का हिस्सा हो सकता है, लेकिन उससे ठीक पहले दो लाइन में उन्होंने कहा था कि ये सिर्फ रेयरेस्ट ऑफ the rare मामले में होना चाहिए और इससे बचना चाहिए, अवरोध लगातार नहीं होना चाहिए।
जी,
ये शायद कांग्रेस ने नहीं पढ़ा, कांग्रेस को लगा कि अवरोध होना चाहिए, ये सुविधाजनक ठीक है।
पढ़ा सब कुछ। आप मुझे बताइए, व्यापम सुषमा स्वराज जी का हरकत चीफ मिनिस्टर राजस्थान का जो, ये सेक्युलरिज्म का इश्यू नहीं है, ये सॉवरेनिटी का इश्यू है।
हाँ
हम हम इश्यू देश का सॉवरेनिटी पर इश्यू है और वो कह रही हैं कि हमने ऐसा कुछ कहा नहीं।
चर्च, ठीक है
आठ ट्वीट है पब्लिक डोमेन में जो साफ़ ज़ाहिर कह रही हैं, कह रहे हैं कि ये ट्वीट उन्होंने कहा है।
ठीक है। सर, मेरा मेरा सवाल अभी भी उलझा हुआ है।
जी।
दो हफ़्ते तक चर्चा से भागने का आरोप झेलते हुए और फिर अब तीसरे हफ़्ते की शुरुआत में अगर निलंबन होता है तो चर्चा का तर्क देना क्या ये उचित है? कैसे आप कह सकते हैं कि चर्चा से बात निबट सकती थी, निलंबन ज़रूरी नहीं था? आप खुद क्या कर रहे थे दो हफ़्ते से?
देखिए, अगर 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 आप चेंबर में कुछ एग्री करते हो,
हाँ कौन करेगा एग्री?
आपके लीडर्स आपके लीडर्स का मतलब भारतीय जनता पार्टी के लीडर्स,
इतना इतना विश्वास है क्या? इतना इतना विश्वास है क्या स्पीकर के प्रति? स्पीकर लगातार अपनी आसन से कह रही हैं कि प्ले कार्ड मत दिखाइए, दो हफ़्ते से लगातार उनकी बात सुन कौन रहा है?
स्पीकर, लोकसभा, राज्यसभा लोकसभा, राज्यसभा में चेंबर्स में एग्रीमेंट था, ऑल पार्टी एग्रीमेंट था कि राज्यसभा में होम मिनिस्टर वो स्टेटमेंट नहीं पढ़ेंगे, हाउस पर ले करेंगे और उसके बाद कोई, क्योंकि जब उन्होंने वो स्टेटमेंट पढ़ा उसका मतलब यह हुआ कि डिस्कशन को इनवाइट करना था राज्यसभा के रूल्स के अनुसार।
हाँ। क्या? हम्म। ठीक है, तो इसलिए हंगामा हो रहा है। हंगामा इसलिए हो रहा है कि गृह मंत्री ने बयान क्यों दे दिया,
नहीं, जब उन्होंने एग्रीमेंट किया था, जब खुद खुद ये अपने एग्रीमेंट तोड़ रहे हैं तो समझौता कहाँ हो सकता है?
समझौता तोड़ दिया। ठीक है, ठीक है, हाँ।
और हमारा इश्यू ये है कि इनके पास अभी योगानंद इन, इनको मंत्री क्यों नहीं बना सकते?
आपको लग रहा है कि आप वडक्कन साहब, ठीक है सर, वो अलग चर्चा है, वो अलग चर्चा है सर, वो वो इनके शुभचिंतक, इनके शुभचिंतक बताएँ वो ज्यादा बेहतर होगा।
नहीं, मैं पूछता हूं, नहीं चर्चा नहीं है, उनके पास लोग नहीं है क्या?
लेकिन आपको लगता है कि आप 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 मेरे सवाल वडक्कन साहब, आप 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 मेरे बुनियादी सवाल का तर्कपूर्ण जवाब दे पा रहे हैं क्या सर?
नहीं, हम भी शुभचिंतक है इनका, क्या इन, इनमें क्या कमी है एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर बनने में?
आपको खुद को लग रहा है क्या मेरे बुनियादी बहुत सीधे सवाल का तर्कपूर्ण जवाब आप दे पा रहे हैं क्या?
देखिए, ताली दो हाथ से बनता है, बचता है।
हम्म, ठीक है, ये अब क्यों याद आ रहा है?
आपने नहीं, सुनिए, responsibility of running the government again Arun Jaitley का कोट है, किसका है?
हम्म, जी हाँ,
आपका गवर्नमेंट का है। अगर आपने आपने कॉपरेशन नहीं किया, ये स्थिति इसलिए क्योंकि प्रधानमंत्री चुप है इस विषय पर।
ये अरुण जेटली आदर्श कैसे बन रहे हैं? ये अजीब सी स्थिति क्यों है? कांग्रेस पार्टी के आदर्श अरुण जेटली क्यों? तो अरुण जेटली आदर्श हैं।
आ, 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 अरुण जेटली लीडर है, आप भारतीय जनता पार्टी का लीडर, हम उसको कोट कर रहे हैं
ये आप अपनी सुविधा के अनुसार सर, वडक्कन सर, आप आप देश की सबसे पुरानी पार्टी हैं, आप एक दूसरी पार्टी के नेता को अपना आदर्श बना रहे हैं।
जी।
आप कह रहे हैं कि अरुण जेटली ने जो जो कहा है हम उसका पालन करेंगे।
हाँ, पालन क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि वही तो फॉलो किया था।
इतनी इतनी परिपक्वता दिखती है राजनीतिक दलों में।
हम पार्लियामेंटेरियंस पर विश्वास करते हैं, पार्लियामेंट्री प्रैक्टिस पर विश्वास करते हैं, वो भारतीय जनता पार्टी हो या कांग्रेस हो या जेडीयू हो, परंपरा सेट करने के बाद हम विश्वास करते हैं, पार्लियामेंटेरियंस पर विश्वास है।
तो आपको वडक्कन साहब, वडक्कन साहब जी, वडक्कन साहब, मैं आपको मैं आपको दो उदाहरण और देता हूं, माफ कीजिए, तीनों सांसदों के पास में, तीनों जानकारों के पास अभी नहीं आ पा रहा हूं। आपकी पार्टी के अध्यक्ष सोनिया गांधी ने जब संसद के 50 साल पूरे हुए, जहां तक मुझे जानकारी है, तो उस विशेष सत्र में ये बात कही कि हमको संसद की चर्चा गंभीरता के साथ करनी चाहिए, अगर जरूरी है तो शनिवार और रविवार को भी कार्रवाई होनी चाहिए।
प्रणब मुखर्जी मौजूदा देश के राष्ट्रपति, वो लगातार कहते रहे हैं कि संसद में व्यवधान नहीं होना चाहिए, अल्पमत को बहुमत का का जो न्याय है, निर्णय है, फैसला है, उसका सम्मान करना चाहिए। सोनिया गांधी या प्रणब मुखर्जी जैसे जो तमाम वरिष्ठ नेता हैं, वो आपके आदर्श क्यों नहीं? अरुण जेटली आदर्श क्यों? ये सुविधा के हिसाब से आदर्श तय किए जा रहे हैं क्या?
देखिए, मैं आपका यादाश्त थोड़ा आप भूल गए होंगे।
जी बताएँ।
पिछले सेशन में किस किसने कॉपरेट किया था? कि बिल्स नहीं नहीं उपकार नहीं किया हमने अपना कर्तव्य किया।
नहीं, वो आपने कोई उपकार किया क्या? हाँ हाँ, कर्तव्य है वो आपका।
आज भी आज भी अकाउंटेबिलिटी पर क्वेश्चन है क्योंकि ये एक रन अवे गवर्नमेंट है।
हाँ
ये गवर्नमेंट आंसरेबल नहीं है।
ठीक है,
हम अपोजिशन के रिस्पॉन्सिबिलिटी और अकाउंटेबिलिटी पर क्वेश्चन है।
ठीक है, लेकिन हाँ ये समझना बहुत जरूरी है। अगर सत्ता पक्ष या प्रतिपक्ष ये कहता है कि देखिए पिछले एक साल सब कुछ हमने बहुत अच्छा किया है, तो वो उपकार नहीं है, आपको चुनकर इसीलिए भेजा गया है कि आप यहाँ पर अपनी जो कार्य की उत्पादकता है उसको शत प्रतिशत रखें। योगी आदित्यनाथ जी, आप चर्चा से बच रहे हैं, आप संसद से बच रहे हैं, आप नहीं चाहते कि कोई समाधान निकले, ये बात जो वडक्कन साहब कह रहे हैं, थोड़ा बचा बता दीजिए कि क्यों बच रहे हैं आप।
देखिए, मैं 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 इस बात से कतई सहमत नहीं हूँ।
हम्म
देखिए, भारतीय जनता पार्टी देश के संसदीय लोकतंत्र पर पूरा विश्वास करती है। माननीय प्रधानमंत्री जी की ओर से भी, माननीय गृह मंत्री जी की ओर से भी, माननीय वित्त मंत्री जी की ओर से भी और माननीय विदेश मंत्री जी की ओर से भी। शुरू से एक बात को कहा जा रहा है कि कोई भी विषय हो संसद में आप चर्चा कराइए।
हम्म
और संसद का मतलब सत्ता पक्ष और विपक्ष। देखिए, सहमति असहमति अपना विषय, अलग विषय है। लोकतंत्र ही वही है सच्चा जहाँ पर सहमति और असहमति के बीच में एक समन्वय और एक सामंजस्य बिठाया जा सके।
नहीं, वही आप स्थापित नहीं कर पा रहे हैं।
एक हमने किया, हमने अपने स्तर पर पूरा प्रयास किया।
हम्म
बड़कन जी जो बात कह रहे हैं, मैं देख के ताजुब हूँ कि पिछले दो सप्ताह से संसद की कार्रवाई कांग्रेस ने यानी बिल्कुल अनैतिक तरीके से बाधित किया हुआ है।
हम्म हम्म
और मैं स्वयं पांचवी बार संसद में चुन के आया हूँ, मैंने इस प्रकार की उच्छृंखलता, अनुशासनहीनता कभी नहीं देखी।
वाकई?
और इससे पहले मैं कहता हूँ कि बीजेपी ने पिछले कार्यकाल के दौरान यूपीए गवर्नमेंट के समय संसद को बाधित किया था, लेकिन वह मुद्दों पर आधारित था।
हम्म इसीलिए मैं कह रहा हूं वाकई ऐसा हो, पहली बार हो रहा है क्या? हाँ
हमने केक की रिपोर्ट के आधार पर जो तथ्य सामने आए थे, हमने एक सार्थक चर्चा और उस पर कार्रवाई करने की मांग की थी, जेपीसी की मांग की थी हमारी।
हाँ ठीक है। ये मानक कौन तय कर रहा है? अपने हिसाब से, अपनी सुविधा के हिसाब से आप तय कर रहे हैं कि देखिए आप मुद्दे के आधार पर विरोध कर रहे थे।
अपने हिसाब से नहीं, देखिए सुविधा के हिसाब से नहीं, हम संसद में आए हैं जनता की बातों को रखने के लिए और जनता की बातों पर सार्थक बहस करने के लिए।
नहीं, वही तर्क तो इनका भी है ना।
और वही तर्क नहीं, देखिए इनके तर्क, इनका तो यह है कि हम काम नहीं करने देंगे, हम संसद नहीं चलने देंगे।
हम्म
जिस प्रकार से प्ले कार्ड वहाँ पर लहराए जा रहे हैं, मिनिस्टर जवाब दे रहा है उनके सामने प्ले कार्ड, स्पीकर कुछ बोलना चाहती है उन, उनके सामने।
ठीक है।
और आज जो निर्णय लिया है स्पीकर ने, मुझे लगता है मैं स्वयं संसद में उस समय मौजूद था और मैं देख रहा था कि बहुत उन्होंने यानी न चाहते हुए भी अंत में संसद की कार्रवाई और जन भावनाओं को सम्मान देते हुए जो देश की संसद के अंदर जन विश्वास, उस विश्वास को बनाए रखने के लिए इस प्रकार का कड़ा निर्णय लेने के लिए वह उदंडता और उच्छृंखलता की पराकाष्ठा थी।
जी। हम्म। जी।
जब वहाँ पर कोई सुनने को तैयार नहीं, चर्चा करने को तैयार नहीं, संवाद बनाने को तैयार नहीं, स्पीकर के साथ सर्वदलीय बैठक में जिस प्रकार से कांग्रेस का व्यवहार होता है, जिस प्रकार से सर्वदलीय बैठकों को आप सरकार के द्वारा किए जा रहे संवाद को इनके द्वारा बाधित किया जाता है, उसकी परिणति इस रूप में सामने आई है।
हम्म। ठीक है। ठीक है। राकेश राकेश कपूर जी, सर मैं आता हूं आपके पास भी। राकेश कपूर जी, कैसे आप देखते हैं सर आज की स्थिति को, और जो दो हफ्ते तक लगातार दिखा, ये होना ही था या होना चाहिए ही था?
नहीं, देखिए, संसदीय लोकतंत्र में विपक्ष को अपनी बात और अपनी मांगे मनवाने का हक है, जायज़ तौर पर उसका हक है।
हम्म। जी।
लेकिन हमें ये देखना होगा कि संसद के नियम पार्टियों के स्थान बदलने से
सुविधा के हिसाब से नहीं बदलते हैं, हम्म।
नियम नहीं बदलते हैं, नियम वही रहते हैं। जो नियम यूपीए के सरकार के दौरान भाजपा के विपक्ष में रहते हुए थे, वही नियम आज भी हैं।
हम्म। हम्म।
आज भाजपा सत्ता में है और कांग्रेस विपक्ष में है।
ठीक है।
लेकिन ये देखना होगा, मुझे याद है कि यूपीए सरकार के दौरान भी आंध्र प्रदेश के 12 सांसदों को निष्कासित किया गया था, एक 18 सांसदों को निलंबित किया गया था।
जी। अठारह सांसदों को सर। जी।
वो भी ये काम कर रहे थे और वो कांग्रेस के अपने थे, कांग्रेस की अपनी सरकार थी।
हम्म। हम्म। ठीक बात है।
माना के नियम उस समय भी वही लागू हुआ था जो आज श्रीमती सुमित्रा महाजन ने लागू किया है।
हम्म। हम्म।
टॉम वडक्कन साहब की जो आपत्ति है वो ये है कि प्रोसेस को लेकर के कि पहले उनको नोटिस दिया जाता, उनको उनके साथ कुछ और दिया जाता, लेकिन ये मान करके चलिए कि हिंदुस्तान में जो जो हमारी संसद है और जो लोकसभा है और इसके अध्यक्ष हैं, वो निरपेक्ष भाव से स्वतंत्र सत्ता है इस देश की संसद की।
हम्म। हम्म, ठीक है। हाँ। बिल्कुल, ये सोलह लोकसभा का सफर रहा है।
लोकसभा अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष की स्वतंत्र सत्ता और निरपेक्ष सत्ता को बनाए रखने के लिए हमारे देश के पुरखों ने बहुत मेहनत की है।
हम्म। ठीक बात है।
और विट्ठल भाई पटेल जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के पहले अध्यक्ष थे, उन्होंने जिस प्रकार से नियम बनाए और सरकार से अलग रख, रखा और अलग से सचिवालय बनाया लोकसभा का, उसका कारण यही, उसका यही कारण था कि सरकार का दबाव लोकसभा अध्यक्ष पर किसी भी सूरत में नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, वो अब तक चल रहा है ना हो। ठीक बात है। हाँ।
इसलिए लोकसभा अध्यक्ष पर आक्षेप की उंगली उठाते हुए हमें ये सोचना होगा कि कहीं हम अपनी ही लोकतांत्रिक सत्ता के सर्वोच्च शिखर पर तो आक्षेप नहीं कर रहे हैं।
ठीक बात है।
नंबर एक।
सर एक छोटा सा ब्रेक लेना है, लेकिन प्राची बहुत संक्षेप में थोड़ा समझा दीजिए जिस नियम का यहाँ पर जिक्र किया जा रहा है कि ये क्या नियम के आधार पर ही है, नियमावली में ऐसा कोई नियम है, क्या उसका प्रावधान है, पहले भी कुछ हुआ है, कुछ थोड़ा अगर आप दर्शकों को समझा सकें।
हाँ, तो जो आज मेंबर्स को सस्पेंड करा गया है वो रूल 374 ए है, जैसे हमने देखा था अभी क्लिप में।
जी। हम्म।
उस रूल के हिसाब से मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट को सस्पेंड करा जा सकता है पाँच दिन के लिए अगर वो लोग कंसिस्टेंटली हाउस में डिसऑर्डर क्रिएट करते रहें या प्लेकार्ड्स लेके ऐसे स्लोगन शाउट करते रहें तो उनको पाँच दिन के लिए सस्पेंड करा जा सकता है।
ठीक है।
ये पहले भी हो चुका है कुछ बार, I think monsoon session में 2013 में एक बार हुआ था जब अराउंड बारह मेंबर्स को सस्पेंड कर दिया गया था।
जी। हम्म। हम्म।
और पहले भी I think Telangana के इशू पे या वुमेन्स, हाँ, और uh, सबसे बड़ा इंसिडेंस हुआ था uh, 1989 में जब अबाउट 63 मेंबर्स को सस्पेंड कर दिया गया था सेम रूल के अंदर।
अठारह सांसदों को फरवरी 2014 में। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। ठक्कर कमीशन की जाँच रिपोर्ट के सिलसिले में 15 मार्च उन्नीस सौ नवासी, तो ये पहली बार नहीं हो रहा है और ये नियम में प्रावधान है, नियमावली कहती है कि ये प्रोविजन है।
करेक्ट जी। नहीं, ये पहली बार ये हाँ करेक्ट।
ठीक है, एक छोटा सा ब्रेक यहाँ पर ले रहे हैं और ब्रेक के बाद जब लौटेंगे तो इसी पहलुओं को थोड़ा और समझने की कोशिश करेंगे और ये कैसे सुविधा के हिसाब से आदर्श बदले जा रहे हैं। सर थोड़ा मैं आपके पास आऊंगा, जानूंगा आपसे एक छोटे से ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर स्वागत है। आप देख रहे हैं लोकमंच, जिसमें हम चर्चा कर रहे हैं संसद में जारी व्यवधान की और ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर ऐसी स्थिति में कब चलेगी संसद। वडकन साहब, आदर्श की जो परिभाषा है उस पर तो मैंने आपसे समझा स्थिति को, लेकिन इन मुद्दों की प्राथमिकता और गंभीरता भी कैसे आप लोग तय करते हैं? ये देश हित के आधार पर तय होता है मुद्दा या ये दल हित के आधार पर तय होता है? ये उस, मैं सवाल आपसे इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि इसी सत्र में कुछ आंकड़े आए जिसमें ये बताया गया कि दिल्ली में हर रोज केवल वायु प्रदूषण से 80 लोगों की मौत हो रही है। सामाजिक आर्थिक जनगणना में बताया गया कि पचहत्तर फीसद परिवार की मासिक आमदनी 5000 से कम है। ऐसे बुनियादी मुद्दों पर कभी इतना घमासान क्यों नहीं मचा इस संसद में कि दो हफ्ते बर्बाद हो जाएं? ये सिर्फ इस्तीफे या राजनीतिक आरोप प्रत्यारोपों में ही मामले क्यों उलझ जाते हैं? देश हित है या दल हित है? है क्या?
दल हित नहीं, देश हित ही है।
हम्म।
व्यापम जैसे एक इश्यू जो नेशनली इफेक्टेड है, 40 लोगों का मौत हुआ है, इन्वेस्टिगेशन हो रहा है, सुप्रीम कोर्ट के सबजुडिस मैटर है, उसके बावजूद सीबीआई इंक्वायरी कर रहे हैं।
हम्म।
वो तो इतना प्रेशर लाया इन्होंने, कोई हमें कोई और ये पब्लिक इंटरेस्ट है, कांग्रेस पार्टी का क्या इंटरेस्ट है इसमें?
हम्म।
सुषमा स्वराज जी का इश्यू है, आप एक फ्यूजिटिव को कह रही है कि हमने कुछ बोला ही नहीं।
हम्म।
और हमें कैसा समझ आया कि इन्होंने बात की, इनके ट्वीट्स खुद कहा कि हमने ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पर उनसे, उनको बताया कि भाई कानून मत, और बायलैटरल, अच्छा एक ट्वीट इसमें यह भी है कि बायलैटरल रिलेशन खराब नहीं होगा, गारंटी किसके बारे में ले रही है, एक फ्यूजिटिव के बारे में।
हम्म। जी। ठीक है। ठीक है। तो आप कह रहे हैं कि गंभीर मुद्दे हैं।
और, और इश्यूज गंभीर है।
ठीक है। नहीं, हम यहाँ ट्रायल नहीं करते हैं, हम कोई फैसला नहीं सुनाते हैं यहाँ पे, हम वो अदालत करेगी या जो तमाम जांच एजेंसियां हैं वो करेंगे अगर जरूरत पड़ती है तो।
कांग्रेस पार्टी को नहीं, जी जी जी,
लेकिन सर एक सवाल इसी से जुड़ा, वो ये कि जंतर मंतर और भारतीय संसद में आपके हिसाब से भी कुछ तो फर्क होगा ना? लोकसभा के गलियारे को अगर जंतर मंतर में ही तब्दील कर दिया जाए तो फिर अंतर बचता कहाँ है?
देखिए मैं आपका यादाश्त थोड़ा और आगे ले जाता हूं।
जी।
यही जंतर मंतर के गलियों से आए हैं ये नया जो प्रक्रिया हुआ है, ये नया डिस्पेंसेशन।
हम्म।
हम पर क्या कहा कि भाई हम आते ही इस देश में पाकिस्तान को हिम्मत ही नहीं होगा आगे बढ़ने का।
हम्म।
850 इंकर्शंस हो चुका है, ब्लैक मनी लाएंगे, कहां कहा ये सब?
ठीक है। ठीक है। नहीं, ठीक है सर, ये इन मुद्दों पर, इन मुद्दों पर सर हम विषयांतर नहीं होते, इन मुद्दों पर अलग अलग बहस हो सकती है, एक एक घंटे की बहस हो सकती
ब्लैक मनी सत्रह सत्रह लाख हर आदमी को देंगे। आ, सांसद बैठे हैं उनको मिला, गलियों से तो आया है, जंतर मंतर से आया है, अहमदाबाद से आया है, लेकिन आया तो उन्हीं गलियों से।
है। जी। नहीं, मैं ये आपसे पूछ, ये मैं आपसे पूछ रहा हूं सर, तो क्या इस मामले में भी बीजेपी आपकी आदर्श है कि वो जंतर मंतर से आए हैं इसलिए हमें भी लोकसभा को जंतर मंतर बना देना है?
जी देखिए, आप इसको बहुत सिंपलिस्टिक तरीके से पेश कर रहे हैं।
जी।
एक सिविल सोसाइटी का इमरजेंस हुआ है, ये नेशनली इंटरनेशनली हुआ है, ये हमने नहीं क्रिएट किया।
तो विरोध करना आपकी मजबूरी है।
वो सिविल सिविल मूवमेंट जो एंटायर वर्ल्ड में एक ट्रांजिशन है, वो सिविल मूवमेंट का जो एनलाइटमेंट है, एनजीओ मूवमेंट्स है,
हाँ, तो वो दबाव है क्या आपके ऊपर कि आपको भी संसद में विरोध करना पड़े? आप चीजों को समझ रहे हैं, देख रहे हैं, आदर्श के तौर पर उसे मान रहे हैं।
दबाव नहीं है, ये आवाज आवाम से उठा है, आवाम के साथ जुड़ा हुआ जो भी इश्यू है, हमने सबक सीख लिया।
हाँ हाँ,
हमारा इलेक्शंस में नुकसान हुआ क्योंकि प्रोपेगेंडा ऐसा रहा कि बस हमने जो कुछ पांच साल दस साल में किया, जी
चौवालीस के बाद। ठीक है, ठीक है। लेकिन लेकिन टॉम वडक्कन साहब, टॉम वडक्कन साहब, आप ये जब ये कह रहे हैं तो क्या इसका मतलब ये है कि संसद में व्यवधान मचाना अगले लोकसभा चुनाव में पूर्ण बहुमत पाने की गारंटी है? ये है क्या?
हम लोगों के संबंध में जो इश्यूज हैं हम उठाएंगे, क्योंकि लोगों को जवाब देना है हमें।
हाँ, ठीक है,
हमें हमारा इंडियन नेशनल कांग्रेस का इंटरेस्ट नहीं है, ये लोगों को जो अकाउंटेबिलिटी है, ये इश्यूज लोग, आप अभी किसानों का इश्यू हम रेस करते हैं, हम हमारे खेतियों के बारे में नहीं बात कर रहे हैं, हम उन किसानों की बात कर रहे हैं।
हाँ। जी, ठीक है, हाँ, कर रहे हैं रेज, ठीक है। रा, राकेश कपूर जी, थोड़ा समझाइए सर इस चीज को, ये अंतर जो है ये क्यों जरूरी है, अंतर होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, और ये अंतर बनेगा कैसे?
देखिए, हिंदुस्तान के बार, बारहवीं दर्जे का
क्या क्या व्यवधान पूर्ण बहुमत की गारंटी हो सकता है क्या?
every student of modern Indian history and politics knows that civil movement आज की बात नहीं है।
hmm
ये जो हो रहा है ये फैशनेबल मूवमेंट है।
ठीक है,
ये तो मूवमेंट जो है ये मूवमेंट नाम की कोई चीज़ नहीं है, ये एक गलत फहमी है, ये एक शोशेबाजी है।
ठीक है।
सिविल मूवमेंट इस देश, हाँ,
नहीं, उस चक्कर में भी नहीं पड़ते सर। मैं आपसे ही समझना चाह रहा हूँ कि क्या व्यवधान मचा के संसद को बाधित करके पूर्ण बहुमत हासिल किया जा सकता है? क्या ऐसी कोई उम्मीद आपको नजर आती है क्या एक पत्रकार के तौर पर?
निश्चित रूप से नहीं, निश्चित रूप से नहीं। अगर ऐसा कोई सोचता है कि केवल व्यवधान करके कल को हम जनता के पास जाएँगे और जनता हमको वोट दे देगी, तो ये गलत फहमी है।
हम्म हम्म हम्म।
पिछली बार हम आए थे तो ये, हाँ, वही कहना, बीजे बीजेपी का उदाहरण दिया था, लेकिन देखिए, लेकिन लेकिन देखिए,
नहीं, बीजेपी का उदाहरण है इनके पास, पूर्ण बहुमत मिल गया, तीस साल का रिकॉर्ड टूट गया क्योंकि रिकॉर्ड व्यवधान मचा था।
वही तो
लेकिन देखिए, हाँ वो आप आप सहमत हैं, लेकिन मुझे अफसोस
देखिए, सहमत हैं वडक्कन साहब? हाँ
प्रोपेगेंडा था।
ले, लेकिन मुझे अफसोस है इस बात पर।
जी, ठीक है सर, सुन लेते हैं। हाँ
जो इशू है कांग्रेस का वो बहुत महत्वपूर्ण है, जो बीजेपी का इशू था वो भी बहुत महत्वपूर्ण था।
हम्म ठीक है,
अब ये कहते हैं कि इन्होंने मार्केटिंग किया
हम्म
इसकी वजह से आ गए, ऐसा नहीं है।
ठीक है, लेकिन हंगामा गारंटी नहीं है बहुमत के।
देश की जनता में हंगामा निश्चित रूप से गारंटी नहीं।
ठीक है, हाँ
अगर हंगामा गारंटी होती तो आप माफ कीजिएगा, उन्नीस सौ बावन से चल रही लोकसभा के अंदर एक से एक बड़े हंगामेबाज, क्या राजनारायण जैसा व्यक्ति जिस राज जिसको मार्शल उठा करके हर महीने बाहर फेंकते हो और एक एक दिन के लिए जिनका निष्कासन होता हो, और राजनारायण जैसा राजनीतिज्ञ, तो उससे कोई जनता आपके पक्ष में आ जाएगी ऐसा निश्चित नहीं है।
हम्म हम्म बिल्कुल बाहर निकालते थे। हम्म हम्म ठीक बात है, हाँ ऐसा नहीं है, ठीक है,
चूंकि वो मुद्दे ऐसे थे, चूंकि भ्रष्टाचार का मुद्दा ऐसा था, उस चक्कर में हमें पड़ना ना।
ठीक है सर, उस चक्कर में भी नहीं पड़ते हम, केवल आज की जो स्थिति है वहीं तक इस चर्चा को केंद्रित रखते हैं, क्योंकि ये मैं भी पांचवी छठी बार चर्चा कर रहा हूं इस सत्र में व्यवधान पर ही।
दे मैं, मैं एक, एक मुझे तीस सेकंड का अनुराग जी, मेरा निवेदन सिर्फ ये है कि जिस प्रकार से व्यवधान किया जाता है संसद के अंदर, वो एक सीमा के भीतर होना चाहिए।
वडक्कन साहब, ये चीज जी सर संक्षेप में, हाँ
जब सीमा से बाहर चली जाती है चीजें तो आम जनता को भी लगता है कि ये हो क्या रहा है।
हम्म गलत हो रहा है,
जब आपने कहा था जंतर मंतर, संसद चौराहा नहीं हो सकती।
हम्म हम्म
निश्चित रूप से संसद वाद विवाद प्रतियोगिता का केवल मात्र स्थल नहीं है।
हम्म
Parliament debates, parliament decides, deliberates, decides and debates.
बिल्कुल, हम्म
पार्लियामेंट के ये तीन काम हैं। अगर पार्लियामेंट इन तीनों चीजों से पीछे हटती है और चौराहा बन जाती है, और
एक अकाउंटेबिलिटी नाम का चीज भी है,
अकाउंटेबिलिटी भी चीज है, ठीक है, बिल्कुल
चौराहा ऑब्वियसली
अकाउंटेबिलिटी
बिल्कुल ठीक बात,
अकाउंटेबिलिटी केवल सरकार की नहीं है, केवल सरकार की नहीं है, विपक्ष की भी है।
हम्म
विपक्ष की सांसदों को भी उसी जनता ने चुना है जिनके पास एक वोट का अधिकार है।
ठीक है, ठीक है। योगी योगी आदित्यनाथ सर, एक चीज मैं आपसे समझना चाहूंगा। पिछले दिनों आप एक और खबर के सिलसिले में सुर्खियों में रहे और वो खबर थी कि आपकी जो कमेटी है जिसको आप हेड करते हैं उसने कुछ इस तरीके की सिफारिश की या इस तरीके की सिफारिश पर विचार किया कि सांसदों के वेतन भत्तों में इजाफा होना चाहिए, वक्त की ज़रूरत है। ऐसी स्थिति जब पिछले दो हफ्ते से आपको दिखती हो और ऐसी स्थिति जो मीडिया और सोशल मीडिया में सांसदों की छवि बनती नजर आती हो, आपको लगता है कि अभी भी ये फैसला उचित है, इस पर विचार होना चाहिए? क्योंकि अब जो चर्चा चल रही है वो ये चल रही है कि अगर काम नहीं तो वेतन नहीं। अब सीधा सवाल पूछा जा रहा है आपसे जो बिल्कुल उल्टा है।
देखिए, संसद देश और आम जन की समस्याओं पर चर्चा करने और उनके समाधान का एक सशक्त मंच है।
जी।
और मुझे लगता है कि एक सार्थक चर्चा वहाँ पर होनी चाहिए।
हम्म।
लेकिन हार की खींच उतारने के लिए एक नकारात्मक दिशा में उस अपने अधिकार को ले जाने का कुत्सित प्रयास हो रहा है।
नहीं वो करें, जीत की गारंटी है।
हम इसको नहीं मानते हैं।
ठीक है।
देखिए, मैं इसको कतई नहीं मानता हूँ।
हाँ।
मेरा यह मानना है कि हम लोगों की कमेटी जिन मुद्दों पे चर्चा कर रही है, वह चाहे वो सिटिंग एमपी हो या एक्स एमपी हो, दोनों के मुद्दों पर सारी परिस्थितियों को ध्यान में रख करके ही हम लोग चर्चा करते हैं और न कोई इस प्रकार की सिफारिश भी नहीं कर देते हैं कि जो अव्यवहारिक हो, जो व्यवहारिक हो वही हम चर्चा करेंगे।
हम्म। जी। ठीक है। बिल्कुल। जी।
लेकिन हाँ, जनता के प्रति जवाबदेही ये आवश्यक है और मुझे लगता है कि ये नैतिकता कहती है कि अगर हम जानबूझ करके संसद की कार्रवाई को बाधित कर रहे हैं तो हमें ईमानदारी से इस बात की पहल करनी चाहिए कि हमने संसद के प्रति भी और जनता के प्रति भी न्याय नहीं किया है।
हम्म। ठीक बात है।
हम अपना आज का भत्ता कम से कम नहीं लेंगे।
ये सांसदों को खुद ही फैसला लेना चाहिए।
एक स्वयं फैसला लेना चाहिए और मुझे लगता है स्वतःस्फूर्त भाव के साथ ये भावनाएँ बढ़ेंगी तो उसका मैसेज देश के अंदर बहुत अच्छा जाएगा।
हम्म। ठीक है।
आज जो हम देख रहे हैं, एक बिल्कुल इसको आप कह सकते हैं एक नकारात्मक सोच के तहत कार्य हो रहा है।
जी।
हम नहीं चलने देंगे, हम चर्चा नहीं करने देंगे, हम किसी की बातों को सुनना नहीं चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
अब माननीय विदेश मंत्री कह रही है कि मैं अपनी बात रखनी रखना चाहती हूँ, आप सुनिए तो उसके बाद आपको कुछ पूछना हो, कुछ चर्चा करनी हो तो आप उसके बाद करिए।
जी। ठीक है।
देखिए, बीजेपी और कांग्रेस में यही अंतर है। बीजेपी जिन मुद्दों को उठाती थी उसके पीछे तथ्य थे और उन तथ्यों के आधार पर टू जी स्पेक्ट्रम का मामला आज इस देश को उससे कितना लाभ हुआ है सबके सामने है।
हम्म। ठीक है। ठीक है। सर, उस चक्कर में भी अभी नहीं पड़ते।
कोल कोल घोटाले के मामले में ये सारी चीज तथ्य सामने आ चुके हैं।
सर, जो मेरा बुनियादी सवाल था, ठीक है, ठीक है, आप करें कि आपकी चर्चा तथ्यात्मक होती थी, ठीक है,
हमने उस मुद्दे को जेपीसी की मांग की थी, हमने कार्रवाई, लेकिन जब जेपीसी की मांग को भी इन्होंने बाधित कर दिया, नहीं माना, तो स्वाभाविक रूप से वो आगे बढ़ता गया।
तो पूरा सत्र हंगामे की भेंट चढ़ गया। ठीक है सर, उस चक्कर में नहीं पड़ते। मेरा सवाल जो बुनियादी आपसे था वो ये था कि एक तरफ सांसदों के वेतन भत्ते दोगुने करने पर विचार और दूसरी तरफ इस तरीके के व्यवधान के बाद समाज में अपने माननीयों की उभरती छवि, ये कहीं अंतर है क्या?
देखिए, कभी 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 हमारी हम, कभी हमारी कमेटी ने सांसदों के भत्तों को नहीं, कभी दोगुना करने पर विचार नहीं किया।
नहीं, ना भी विचार किया हो। हाँ ठीक है,
एक दूसरा ये, हम लोगों ने इस बात को अवश्य मांग, इस बात के लिए कमेटी ने ज़रूर तय किया कि संसद सदस्यों को अपने वेतन भत्तों पर स्वयं चर्चा नहीं करनी चाहिए और उसके लिए संसद के स्तर पर कोई ऐसा मैकेनिज्म तैयार हो जो इसके बारे में स्वयं विचार करे, लेकिन सांसद उसमें स्वयं भागीदार न बने।
बिल्कुल ठीक बात है। बिल्कुल, ये बात मैं आपसे इसलिए पूछ रहा हूं बार बार क्योंकि बहुत सारे दर्शकों ने ये सवाल पूछा कि भाई हाँ
हमने सिफारिश, हम नहीं, ओ मैंने इसलिए कहा ना, हमने यही सिफारिश उसमें की है, उसको गलत तरीके से प्रस्तुत करने का प्रयास हुआ है।
जी,
वो एक समाचार पत्र ने पहले लिखा, बाद में अन्य लोगों ने फिर एक पूरा एक वो बन गया उसका।
मजबूरी बन जाती है। ठीक है, ठीक है,
क्योंकि देखिए, जब आपको नेगेटिव वो करना है तो वो नेगेटिव उसमें लोग अपना प्रचार करेंगे, उसमें करेंगे।
तो करना ही है, कोई नहीं रोक सकता। लेकिन सर आप पांच बार से सांसद हैं, हाँ
लेकिन मैं इस बात को मानता हूं कि इस देश का सांसद जनता के प्रति जवाबदेह है और उसकी जवाबदेही से मुझे लगता है अगर वह जवाबदेह नहीं है तो पांच साल के बाद दोबारा फिर नहीं आ सकता है।
हम्म ठीक है, लेकिन ठीक है, लेकिन इस दो सप्ताह में जो तस्वीरें दिखी हैं उससे लगता है कि आप लोगों की यानी माननीयों की छवि कहीं प्रभावित होती है, थोड़ी बहुत ही सही।
बिल्कुल क्यों नहीं होती? देखिए, हम लोग जब संसद सत्र की हम भी, प्रत्येक सांसद भी और जनता भी बेसब्री से इस बात के इंतजार करती है कि हमारे इश्यूज वहां उठेंगे।
हम्म हम्म
देखिए, एक आत्मिक संतुष्टि इस बात की होती है जब हम किसी इश्यू को संसद में उठाते हैं, एक, और फिर जब संसद, मैं इस बात को कह सकता हूं कि मैं स्वयं पांचवी बार सांसद हूं और बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं, जब मैं सत्ता पक्ष में था तब भी, जब विपक्ष में था तब भी, संसद में मुद्दे उठाने पर उन समस्याओं का समाधान हुआ है और जनता में उसका मैसेज अच्छा भी, ये पीड़ा रहती है।
बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल। तो ये कहीं पीड़ा रहती है, ये पीड़ा कहीं रहती है।
और इसीलिए माननीय स्पीकर ने इस बात को बार बार कहा कि मैं मैं इस देश के सवा तीन सौ, साढ़े तीन सौ उन सांसदों को जो अपनी बात रखना चाहते हैं उनकी भावनाओं को दबा नहीं सकती।
टॉम वडक्कन साहब, बिल्कुल ये बुनियादी सवाल है सर, जो बात क्या क्या चौवालीस सांसदों की एक राजनीतिक दल को, पार्टी को यह अधिकार है कि वो अपने किसी मुद्दे पर, हो सकता है वो भी बहुत जरूरी मुद्दा हो, बाकी 300 साढ़े तीन सौ सांसदों को बोलने ना दे, उनके जो जरूरी मुद्दे हैं उनको उठने ना दे? क्या आपका ये व्यवधान बाकी 30 से ज्यादा राजनीतिक दलों के सांसदों का विशेषाधिकार हनन नहीं है?
देखिए, चार मेंबर्स क्यों ना हो, वोट परसेंटेज आप जानते हैं, हिंदुस्तान का वोट परसेंटेज आप देखें कि भारतीय जनता पार्टी को कितना परसेंट मिला, बाकी परसेंट किसके साथ गया वो अलग बात है, उस मुद्दे पर मैं जा नहीं रहा हूं।
ठीक है, नहीं चाहते, हाँ
लेकिन क्या है, इश्यू अकाउंटेबिलिटी है, और अकाउंटेबिलिटी में क्या है, प्रधानमंत्री जो इस देश का प्रधानमंत्री हर चीज पर बोलते हैं, विदेश में जाकर भाषण देते हैं, बहुत अच्छी भाषण देते हैं, बहुत अच्छे तरीके से पेश करते हैं, लेकिन जब घरेलू समस्याएं हैं उस पर चुप्पी है।
ठीक है सर, ये मेरे सवाल का जवाब नहीं।
और, और नहीं, मैं, मैं कंप्लीट करूं, और खुद कहते हैं मन की बात में कि मेरे ऊपर ताला लगा हुआ।
हम्म
तो हम जानने चाहते हैं, ये 44 एमपी जानने चाहते हैं कि क्या, किसने ये ताला लगाया और क्यों प्रधानमंत्री चुप है।
ठीक है। हाँ। ठीक है। मेरे मेरे एक सवाल का, एक सवाल का नहीं है, बिल्कुल गलत नहीं है, लेकिन मेरे उस बुनियादी सवाल का जवाब नहीं मिला।
ये पूछना गलत है, ये पूछना गलत है।
क्या आपका ये व्यवधान, आप भी इस बात से सहमत हैं कि आपके इस हंगामे के कारण 30 से ज्यादा राजनीतिक दलों के सांसद अपनी आवाज नहीं उठा पा रहे हैं, आप उनके अधिकार को छीन रहे हैं?
तो दोनों तरफ है, इनका रेजिग्नेशन ले लीजिएगा, हम आ, हमारा हाउस चलेगा।
ये शर्त नहीं है क्या?
और रेजिग्नेशन देने में अच्छा हमारा हमारा डिमांड क्या है कि रेजिग्नेशन दीजिएगा, अगर उनको क्लीन चिट मिला इन्वेस्टिगेशन में वापस जरूर लाइए, लेकिन अगर आप हाउस को चलाने नहीं देंगे, रेजिग्नेशन नहीं देने का जो आपका प्रस्ताव है डे वन से है कि हम क्लोज माइंड था आपका जी
क्या ये ये शर्त नहीं है? हाँ। अच्छा, ऐसा ठीक सर, मैं उस चक्कर में नहीं पड़ता हूं। वडक्कन साहब, मैं उस इतिहास में नहीं जाऊंगा सर, फिर आप मेरी याददाश्त थोड़ा और आगे बढ़ाएंगे, लेकिन आप याद कीजिए पवन बंसल और अश्विनी कुमार ने पूरा हंग, सत्र हंगामे की भेंट चढ़ जाने के अगले दिन या उससे दो दिन बाद इस्तीफा दिया था। आप लोग तब फैसला नहीं कर पाए थे, पूरा सत्र बीत गया था, बर्बाद हो गया था।
दिया था,
हम उस चक्कर में नहीं पड़ते सर, हम उस चक्कर में नहीं पड़ते।
जेपीसी जेपीसी भी दिया था, जेपीसी भी दिया था, जे जी।
मेरा जो बुनियादी सवाल है वो ये कि आप 300 साढ़े तीन सौ सांसदों के अधिकार के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं ना, इस बात को तो आप मान रहे हैं।
कहा अब ये पांच लोगों को, पच्चीस लोगों को आपने सस्पेंड किया कि उनका अधिकार आप, आप, आप स्टेबलाइज होगा।
वो अपनी आवाज नहीं उठा पा रहे सर। हाँ
आप क्या समझते हैं कि हाउस ये 25 मेंबर्स को हटाकर काम सब ठीक हो जाएगा?
जी ठीक है। अच्छा, मैं आऊंगा आपके पास भी सर, एक प्राची से एक बार सवाल ले लेते हैं।
आपने कोशिश क्या किया है? आपने जो
प्राची, अगर ये स्थिति नहीं होती जो अभी दो सप्ताह से दिख रही है, अगर सब कुछ ठीक ठाक तरीके से चल रहा होता तो ऐसे कौन से कानून थे, ऐसे कौन से विधेयक थे जिन पर शायद इस वक्त चर्चा चल रही होती और जो शायद इस वक्त पारित हो गए होते, और ऐसे कौन से कानून है और उससे देश की तस्वीर कुछ बदलती नहीं बदलती, ये थोड़ा आप एक बार बता दीजिए, समझा दीजिए दर्शकों को।
जी, तो इस बार सेशन में लगभग आठ बिल्स इंट्रोडक्शन के लिए थे जो लाने आ, मतलब लाए जाते और अब अराउंड ग्यारह पे डिस्कशन होना था।
जी। ठीक है।
जिन पे डिस्कशन होना था उनमें काफ़ी अहम कानून थे डिस्कस होने के लिए। एक तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल था जो जीएसटी लाने के लिए है, एक real estate regulatory authority establish करने वाला एक कानून था, लैंड एक्विजिशन पे डिस्कशन होना था, जुवेनाइल जस्टिस एक जो कानून है जो
जी। ठीक है। जी, उम्र बदलने के से जुड़ा हुआ, ठीक है,
हाँ, जो 16 से 18 साल के बच्चों को एज अडल्ट भी हम ट्राई कर सकते हैं कुछ स्पेसिफिक ऑफेंसेस के लिए, उस पर डिस्कशन होना था।
बिल्कुल जी।
चाइल्ड लेबर पे डिस्कशन होना था जिसमें ये कहा जाता है कि जैसे अभी 14 साल से बच्चों को हजार्डस ऑक्यूपेशंस में एम्प्लॉय कर रहे जाते हैं तो वो हटाने के लिए कि आप कहीं भी उनको एम्प्लॉय नहीं कर सकते और उनके एम्प्लॉयमेंट अगर उनको कोई एम्प्लॉय कर रहा है तो उनका पनिशमेंट इंक्रीज करा जाएगा, ऐसे कानून उस पर डिस्कशन होना था।
हम्म। उसमें बिल्कुल हाँ। हम्म। ठीक है।
अगर करप्शन की बात करी जा रही है तो प्रिवेंशन ऑफ करप्शन बिल उस पर डिस्कशन होना था जिसमें ब्राइब गिविंग को एक पेनल को पीनलाइज करा जाएगा और पब्लिक ऑफिशियल्स की जो अकाउंटेबिलिटी होती है उस पर वो कानून है उस पर डिस्कशन होना था।
जी।
तो काफ़ी एक तरीके से देखा जाए तो काफ़ी सारे अहम मुद्दों पे डिस्कशन करा जा सकता था।
ठीक है, जो नहीं हो पाया इस व्यवधान के कारण। पहले सप्ताह की जो उत्पादकता थी लोकसभा की वो मुश्किल से 9 प्रतिशत के आसपास थी, बाकी समय हंगामे की भेंट चढ़ गया था। दूसरे सप्ताह की हो सकता है अभी ना ही हो आंकड़े।
अभी तक अराउंड लोकसभा चौदह परसेंट प्रोडक्टिविटी रही है और राज्यसभा की अराउंड एट परसेंट रही है दो हफ्ते पहले दो हफ्ते में।
जी, तो आठ और चौदह फीसद ही केवल काम हो पाया है निर्धारित समय से। और ये स्थिति तब है जब पिछले बीते पूरे एक साल में जो उत्पादकता थी वो सौ प्रतिशत से ज्यादा थी और अभी मामला आकर नौ और चौदह फीसद पर सिमट रहा है। जरा आप भी सोचिए, जिन कानूनों का, जिन विधेयकों का जिक्र प्राची ने किया है वो अगर कानून में तब्दील होते, गंभीर चर्चा के साथ, संशोधनों के साथ अगर जरूरी है, तो उससे क्या आपके जीवन में कुछ सुधार आता या नहीं। एक छोटा सा ब्रेक यहां पर ले रहे हैं और ब्रेक के बाद जब लौटेंगे तो आगे का रास्ता क्या, ये थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। तुरंत हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर स्वागत है। आप देख रहे हैं लोकमंच, जिसमें आज हम चर्चा कर रहे हैं संसद में मच रहे घमासान की और ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर ऐसी स्थितियों में कब चल सकेगी संसद। वडक्कन साहब, अब आगे का रास्ता क्या सर? मतलब आप 300 साढ़े तीन सौ सांसदों को आप लोगों ने दो हफ्ते तक नहीं बोलने दिया, ठीक है, उनके विशेषाधिकार का हनन हुआ हो या ना हुआ हो ये नियमावली देखेगी, लेकिन अब आगे की स्थिति क्या? ये ठीक है कि आपने 10-12 कानूनों पर जो चर्चा होनी थी वो भी आपने नहीं होने दी, वो अगर कानून बनते तो शायद देश की तस्वीर थोड़ी बहुत ही सही बदलती, सुधरती, वो भी आपने नहीं होने दिया। अब आगे का रास्ता क्या?
हमने जब भी कहा और आज भी ये कह रहे हैं, सुषमा जी का जो त्यागपत्र है, अगर एक त्याग प्रधानमंत्री की तरफ से ये कह, कहते हैं कि हाउस में आकर कि हम इनके इनको बोल रहे हैं कि आप रेजिग्नेशन दें, एक इन्वेस्टिगेशन होगा, बस इतना ही चाहते थे।
हम्म, अगर ऐसा ही है, ठीक है जी, ठीक है, नहीं सर, ठीक है, आप, आपने,
अगर अगर ऐसा कुछ कहता, ये बिल्स आज मेरे ख्याल से पास भी हो जाता। अगर एक बार प्रधानमंत्री आश्वासन दे हाउस में कि देखिए सुषमा सुष, हाउस में दे, बाहर दिल की बात या मन की बात में कहें कि देखिए सुषमा जी को हम बोल रहे हैं जब तक इन्वेस्टिगेशन कब जी।
मैं अब आगे की बात कर रहा हूं सर जी, हाँ, हाउस चलने लगेगा तो हाउस चलना शुरू हो जाएगा, ठीक है सर, इसमें इसमें थोड़ा सा स्पष्टीकरण और दे दीजिए। अगर सरकार ये नहीं कहती है तो क्या ये पार्टी लाइन पूरी तरीके से तय है कि हम पूरा मानसून सत्र बर्बाद कर देंगे, नहीं चलने देंगे? अगर अगले सत्र के शुरू होने से पहले भी कोई मंत्री इस्तीफा नहीं देता है तो क्या ये तय है कि शीतकालीन सत्र भी ऐसे हंगामे की भेंट चढ़ेगा, या तब तक बिहार चुनाव शायद हो चुका हो? बता दें
मैं एक पॉलिटिकल कमेंटेटर हूं लेकिन एस्ट्रोलॉजर नहीं हूं।
जी। हम्म,
कल का दिन क्या होगा मैं कह नहीं सकता।
अच्छा, ये बदल सकता है।
एक स्ट्रैटेजी पार्टियों का होता है और ये निर्भर है कि प्रधानमंत्री क्या कहते हैं।
नहीं, स्ट्रेटेजी तो इस्तीफे पर है ना, अगर इस्तीफा नहीं होता है, ठीक है, नहीं हम उस, मैं उल्टा सवाल सर, मैं उल्टा, मैं भी हाइपोथेटिकली आपसे पूछ रहा हूं।
कल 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 अगर कल कल अगर देश का प्रधानमंत्री कहते हैं, वो बोलते हैं एक मिनट के लिए, एक मिनट के लिए हाइपोथेटिकली बोलते हैं कि नहीं कंप्लीट करने दो।
हाँ जी
हाइपोथेटिकली कहते हैं कि भाई देखिए हमने बहुत देखा हंगामा, देश का इंटरेस्ट है, ये बिल्स पेंडिंग है, हम सुषमा जी को बोल रहे हैं कि स्टेप डाउन करें और जब ये इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट, एक हाई कोर्ट जज या सुप्रीम कोर्ट जज को अपॉइंट कर कर जब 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 आप, जी जी।
ठीक है, ये आपने बता दी सर बात। मैं इससे उल्टा सवाल पूछ रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि अगर ऐसा नहीं होता है तो क्या कांग्रेस पार्टी पूरा सत्र ऐसे ही बर्बाद कर देगी?
देखिए शब्द आप बर्बाद करते, आप प्री डिजाइडेड है वो शब्द, शब्द आपका वर्ड्स देखिए, आप वर्ड्स देखिए, अकाउंटेबिलिटी जब अगर
अच्छा, ये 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 उत्पादक है, ये ये सार्थक है सत्र क्या? अगर पीआरएस के मुताबिक 9% काम हो रहा है तो क्या हम इसको सार्थक सत्र कहेंगे?
हम 100 परसेंट वर्क अभी भी हो सकता है, एक शब्द प्रधानमंत्री बोले कि सुषमा जी आप उतर जाइए कुर्सी से, अभी इन्वेस्टिगेशन होगा, आप उसके बाद क्लीन चिट होंगे तो आप आ, आ जाइए वापस।
जी हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है।
आपके ये सब बिल मैं कहता हूं ओवर टाइम कर कर ये क्लियर किया जाएगा।
अच्छा, इससे जुड़ी एक चीज और, एक चीज और बता दीजिए सर। ठीक है वडक्कन साहब, सर एक चीज थोड़ा और बता दीजिए, आपके हिसाब से इस कथित सार्थक सत्र में अगर एक चीज मैं आपसे समझना चाह रहा हूं, अगर किसी मंत्री ने कुछ अनैतिक काम किया है, ये मान लेते हैं आपके हिसाब से, उसके विरोध में जो आप संसद में कर रहे हैं पिछले दो सप्ताह से, क्या वो नैतिक है?
जी।
क्या वो आचरण के हिसाब से है? क्या वो नियमों के हिसाब से है? अगर वो नहीं है, अगर वो भी गलत है, अगर वो भी नियमों का उल्लंघन है, तो क्या फर्क रह जाता है आप में और सत्ता पक्ष में? वहां पर भी किसी ना किसी तरीके से नियम का उल्लंघन हुआ है और आप जो दो सप्ताह से कर रहे हैं वो भी नियम का उल्लंघन ही कर रहे हैं, बस केवल कम या ज्यादा का अंतर है।
अकाउंटेबिलिटी जो है, अकाउंटेबिलिटी हमें लोगों के तरफ है और लोग हमसे पूछ रहे हैं आपने इस, आपके 44 मेंबर्स कर क्या रहे हैं, ये सब क्रिमिनल एक्ट्स जो हुआ है उसके बारे में आप कुछ कर नहीं रहे हैं, आप चुप क्यों हैं?
वो आपकी भी है सर, आप दो सप्ताह से अपनी अकाउंटेबिलिटी साबित नहीं कर पा रहे हैं। ठीक है सर, समय समय थोड़ा कम है, समाधान को लेकर स्पष्टता ज्यादा नजर नहीं आती। उन्होंने कहा कि जब तक इस्तीफा नहीं तब तक संसद की कार्रवाई सुचारू रूप से नहीं चलेगी। ऐसी स्थिति में समाधान की उम्मीद आदित्यनाथ जी?
देखिए, सरकार की ओर से साफ कह दिया गया कि हम बातचीत से समस्या का समाधान चाहते हैं।
हम्म।
सर्वदलीय बैठक भी हुई और संसदीय कार्य मंत्री के द्वारा भी संवाद स्थापित किया गया। माननीय स्पीकर के द्वारा भी बैठक बुला करके सभी दलों की राय लेकर के और उस पर चर्चा करने की बात हुई है। किसी भी दल के किसी भी इस फैसले पर कि अनावश्यक रूप से रोज कोई भी दल आ जाए और कहने लग जाए फलाना मंत्री इस्तीफा दे, क्या उससे इस्तीफा हो जाएगा?
हम्म ठीक है।
उसका कोई कारण होना चाहिए, कोई लॉजिक होना चाहिए।
हम्म
ये बेफितूर की बात है, अनावश्यक बात है। इनको चर्चा करानी चाहिए और चर्चा करके एक बार माननीय मंत्री के वक्तव्य को सुनना चाहिए, धैर्य से सुने।
जी ठीक है।
और इनमें धैर्य नहीं, हार की खींच देश की जनता पर लोग उतारना चाहते हैं, इसलिए चर्चा से भागना चाहते हैं और संसद की कार्रवाई को बाधित कर रहे हैं।
ठीक है। ठीक है सर, लेकिन माफ़ कीजिए, जब ये बात व्यापम की करते हैं या छत्तीसगढ़ की करते हैं, राजस्थान की करते हैं, तो आप कहते हैं कि देखिए हम हिमाचल जाएँगे, गोवा जाएँगे, असम जाएँगे, कर्नाटक जाएँगे।
देखो ये स्टेट मैटर है, देखिए संसद, देखिए या तो संसद देखिए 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 अनुराग जी देखिए संसद संसद नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं, हमें कहते हैं या तो या तो हमें कहते हैं कि सभी राज्यों की चर्चा या तो करिए, आप स्टेट सब्जेक्ट पर जब चर्चा नहीं कर सकते हैं।
ऐसा लगता है कि वो एक तरीके से आप इनको ये समझा रहे हैं कि आप हमारे चार राज्यों का ज़िक्र मत कीजिए, हम आपके चार राज्यों का ज़िक्र नहीं कर रहे हैं। और ये स्पष्ट हो रहा है कि कम से कम दस राज्यों में कुछ कुछ गड़बड़ है। हाँ।
दूसरा ये व्यापम की जब आप बात करते हैं तो व्यापम में आपको इस बात को ध्यान रखना होगा कि वहां के मुख्यमंत्री के द्वारा वो जांच प्रारंभ करवाई गई है और उनकी सिफारिश पे बाद में सीबीआई जांच हो रही है और सब जुडिस मामले को भी संसद में चर्चा नहीं हो सकती।
ठीक है। ठीक है।
अगर करानी है तो सभी स्टेट पे आप कराइए। फिर
लेकिन ये तो ये तो मतलब आप दोनों के तर्क से स्पष्ट हो जाता है ना कि चार राज्य आप गिनाते हैं, चार राज्य वो गिनाते हैं, आठ राज्यों में गड़बड़ है।
चार हम राज्य हम नहीं कर रहे, नहीं आठ हम कह रहे हैं आपको कराना है तो पूरे भ्रष्टाचार पर सभी राज्यों के भ्रष्टाचार पर जांच करा ली, चर्चा करा लीजिए आप।
हाँ। ठीक है। रा, रा, राकेश कपूर जी आ, कुछ समाधान आपको नजर आता दिखता है क्या सर?
देखिए, कीचड़ से कीचड़ साफ नहीं हो सकती कि चार राज्य हमारे तो चार राज्य तुम्हारे, ये को ये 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 कोई हल नहीं है।
हाँ। नहीं, वो एक सहमति है कि भाई ठंडे बस्ते में डाल दो। हाँ।
जो इसमें यहाँ आज का जो मुख्य प्रश्न है, जो 25 सांसदों को आज जो निलंबित किया गया, सुषमा अब सुमित्रा महाजन जी ने क्या कहा था कि आप प्ले कार्ड्स ना प्ले कार्ड्स नहीं लाई दिखाइए आप, बाकी शोर
जी। का निलंबन। हम्म।
देर में बताइए, अपनी बात रखिए।
शराबा करते रहिए, बाकी शोर शराबा करते रहिए, उसके लिए तो मना नहीं किया, नंबर एक।
ठीक बात है।
नंबर दो, जो सबसे महत्वपूर्ण बात है आज वो ये है कि पूरे मामले में अभी टॉम वडक्कन साहब कह रहे हैं, पूरे मामले में अगर हम टू जी और कोल स्कैम और आज के ये जो, ये भी कोई छोटे मामले मैं नहीं मानता हूं, चाहे व्यापम हो या चाहे श्रीमती सुषमा स्वराज का, सुषमा स्वराज है violated the passport law of this country, वो उन्होंने खुद भी स्वीकार किया है अपनी ट्वीट्स में, ये बात सही है इनकी।
हाँ। ठीक है। hmm. ठीक है। हम्म। हम्म।
लेकिन दोनों में एक फर्क है, जो कह रहे हैं प्रधानमंत्री बोल दें, it is a collective responsibility of the government, ये पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है, ये प्राइम मिनिस्टर ही बोलेंगे तो ही बात आगे चलेगी, जरूरी नहीं है।
हम्म। ठीक है।
इसलिए हम इस बात को ये स्वीकार करें, टू जी और कोल स्कैम में डायरेक्टली और indirectly prime minister of that time was involve.
ठीक है। प्राची, आप कुछ कहना चाह रही हैं?
उसमें चूंकि ए राजा
मैं आप आऊँगा आपके पास।
एक एक
बार बार लोकसभा में
ठीक है।
एक क्लैरिटी देने
संसद में कह
ठीक है सर,
चाहता हूं, एक
बार
सुन लेते हैं।
क्लैरिटी।
हाँ, सुन लेते हैं।
let me complete let me complete sir.
ठीक है, कहें राकेश जी।
Prime minister A Raja जो उस समय दूरसंचार मंत्री थे, बार बार कह रहे थे कि मैंने जो भी किया प्रधानमंत्री की नॉलेज में लाकर किया।
ठीक है। ठीक है सर, समय समय खत्म हो रहा है। ठीक है। वडक्कन साहब, आप कह लीजिए जो आप अपनी बात कहना चाह रहे हैं।
और कोल स्कैम तब हुआ जब प्रधानमंत्री स्वयं कोल मंत्री थे।
ठीक है राकेश जी, सुन लेते हैं, सुन लेते हैं, बहुत संक्षेप में सर, समय खत्म।
देखिए, मनमोहन सिंह जी ने उसी टाइम वक्त कहा कि मैं किसी भी इंक्वायरी फेस करने चाहता हूं, उन्होंने कहा, उसमें कोई ये नहीं है।
अच्छी बात है
दूसरी बात, यहां व्यापम की बात कहा, अभी इधर राजस्थान का इश्यूज थे, आप फिगर्स देखेंगे कि आप ताजुब होगा कि यो फिगर्स करीबन दस गुना ज़्यादा है।
जी। ठीक है ठीक है।
एक। दूसरा, ये जब तर्क, जी जी।
सर, प्रोड्यूसर कह रहे हैं कि समय खत्म हो चुका है। मेरा आपसे एक निवेदन है, क्या ये संभव हो सकता है कि आपकी पार्टी के जितने सांसद अभी बचे हैं वो अगले पाँच दिन प्ले कार्ड ना दिखाएँ, या ये तय है कि प्ले कार्ड दिखाना है?
देखिए, मैं पार्लियामेंट्री अफेयर्स स्ट्रैटेजी कमेटी का मेंबर नहीं हूँ, तो
आपकी व्यक्तिगत राय तो होगी ना?
अब नहीं दिखाएँगे।
इसलिए मेरा जो ओपिनियन है, अकाउंटेबिलिटी हम आज भी उसका एजेंडा उठाएँगे, क्योंकि नहीं नहीं accountability, please read my lip, accountability की बात कर रहा हूँ मैं।
झंडा मतलब प्ले कार्ड ही होगा क्या? ठीक ji, प्ले कार्ड नहीं ना?
अकाउंट अकाउंटेबिलिटी, हम अकाउंटेबिलिटी
ठीक है, नहीं मैं प्ले कार्ड आपसे पूछ रहा हूँ, प्ले कार्ड तो नहीं उठेंगे ना सर?
प्ले कार्ड के बारे में मुझे नहीं पता,
अब नहीं उठेंगे, अब नहीं उठेंगे, आप मान के चलिए, चूँकि एक बार फैसला आ चुका है, अब नहीं
ठीक है, ठीक है, ये अच्छी बात है, ठीक है,
लेकिन
उठेंगे।
हाँ
रिस्पॉन्सिबिलिटी गवर्नमेंट का है पार्लियामेंट चलाने के लिए, क्योंकि उन्होंने एक सिग्नल
अच्छी बात है, ये विपक्ष का काम है, आप करिए, बिल्कुल कीजिए। ठीक है
लेकिन मुझे,
भेजा है इन
प्राची सर, समय खत्म हो गया।
लेकिन एक चीज,
हाँ
25 एमपीज को हटाने के बाद
दस सेकंड
हाँ
उन्होंने एक मैसेज क्लियर भेजा है कि वॉश आउट का प्रबंध इन्होंने कर चुका है।
दीजिए, दस सेकंड,
एनडीए गवर्नमेंट ने इस इस सेशन का वॉश आउट का प्रबंध इन्होंने कर दिया है।
ठीक है सर, अठारह, ये नियमानुसार है, ठीक है, उससे समय खत्म हो गया सर, वरना अगले एक घंटे और चर्चा कर सकते थे।
दस सेकंड दीजिए मुझे।
हाँ बहुत संक्षेप में,
लेकिन मुझे एक उम्मीद है कि कांग्रेस पार्टी इतनी गैर जिम्मेदार पार्टी नहीं हो सकती कि वो जीएसटी जैसे विधेयक को इसी सत्र में पारित ना करे, चूँकि ये संविधान संशोधन विधेयक है।
ठीक बात है, बिल्कुल नहीं, वो गंभीर पार्टी वो कह रहे हैं, ठीक है, अच्छी बात है सर, ये गंभीरता का एहसास आप भी कराते रहिए।
अब वो ये ये और गालिब गालिब का एक शेर है, गालिब का एक शेर है कि जिद की ही और बात पर खूब बुरी नहीं, अब भूले से उसने सैकड़ों वादे वफा किए।
समय खत्म हो चुका है सर, सर वो कार्यक्रम खत्म होने के बाद सुन लेते हैं जी। ठीक है प्राची, प्राची बहुत संक्षेप में आगे की कुछ स्थिति आपको सुधरती नजर आती है क्या, क्योंकि तमाम जो आंकड़े हैं वो आपके सामने हैं और वो निराश करने वाले हैं।
दोनों भाजपा और कांग्रेस दोनों राष्ट्रीय पार्टियाँ हैं।
देखिए, एक बात यह है कि पहले भी ऐसे डिसरप्शंस पे सस्पेंशंस हो चुके हैं, बट ये फिर भी ओपन क्वेश्चन है कि इससे डिसरप्शन मतलब सस्पेंशन से डिसरप्शंस होंगे नहीं होंगे, या इससे पार्लियामेंट का जो डिबेट है वो इम्प्रूव होगा या नहीं।
हम्म
एक तरफ ये भी ये कहा जा सकता है कि हो सकता है आगे डिसरप्शंस ना हो, पर दूसरी तरफ सस्पेंशन का इम्प्लीकेशन ये है कि कुछ मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट डिस्कशन या डिबेट में अगर होती है तो पार्टिसिपेट नहीं कर पाएँगे, क्या उससे डिबेट की क्वालिटी लोअर होगी।
हम्म ठीक है, ठीक है, ये भी अपने आप में एक सवाल है।
और एक जो दूसरी बात हम जो अकाउंटेबिलिटी की कर रहे हैं, एमपीज के पास बहुत सारे टूल्स हैं पार्लियामेंट में कि क्वेश्चन आ रहा है या ऐसे।
ठीक है, इस जी कहें आप बहुत संक्षेप में, उसके जरिए भी जवाबदेही तय कर सकते हैं। ठीक है, समय पूरी तरीके से खत्म हो रहा है। आप चारों का बहुत बहुत शुक्रिया। कुछ सवाल जो यहाँ से निकले हैं उनके जवाब कुछ आप भी खुद खोजिए और अपने अपने जनप्रतिनिधियों से भी पूछिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी दर्शकों का भी कार्यक्रम देखने के लिए। नमस्कार।